Hi friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो में बुंदेसलीगा का मैच कवर करेंगे और ये मैच खेला जाएगा एफसी कोलेन और हेरथा बर्लिन के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना। ये सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए अब हम इन दोनों टीम की पहले पॉइंट टेबल पर नज़र डालते हैं, उसके बाद दोनों टीम का हेड टू हेड मैच, उसके बाद हम दोनों टीम के रीसेंट फॉर्म पर भी नजर डालेंगे। तो पहले पॉइंट टेबल पर। और हाँ फ्रेंड्स, आज के मैच में ऐसे प्लेयर्स हैं जिनका रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, लेकिन ड्रीम इलेवन पर उनका सिलेक्शन लेस है, लेकिन आप उन्हें जरूर पिक कर कर चलना अपनी टीम में और वन साइड विन करोगे। अगर ग्रैंड लीग में उनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना दो तो आप क्या पता ग्रैंड लीग में भी अच्छी खासी रैंक ले आओ, लेकिन उनके बारे में बाद में बात करेंगे। पहले दोनों टीम की पॉइंट टेबल पर नज़र डालते हैं। तो फिलहाल हम आ चुके हैं बुंदेसलीगा की जो पॉइंट स्टैंडिंग है उस पर है। तो माइंज इस लीग में, सॉरी एफसी कोलन इस लीग में इलेवेंथ पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें हेरथा बर्लिन इस लीग में बॉटम टीम है, यानी एटीन पोजीशन पर है। तो दोनों टीमों की जो पोजीशन है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। अब हम बात करें एफसी कोलन ने इस लीग में इकतीस मैच खेले हैं, इकतीस में से नौ मैच विन करे हैं, ग्यारह मैच ड्रॉ खेले हैं, लेकिन ग्यारह मैच लॉस भी किए हैं। अटैक से बयालीस गोल स्कोर किए हैं, डिफेंस से उनचास गोल कंसीड किए हैं। तो अटैकिंग वाइज तो परफॉर्मेंस अच्छा है। इकतीस मैच में अगर कोई टीम गोल इकतालीस कर रही तो मतलब इस टीम का अच्छा है कि ऑन एन एवरेज एक या दो गोल पर मैच स्कोर कर देती है। लेकिन डिफेंस वाइज अगर ये टीम देखी जाए तो डिफेंस में भी कहने के मजबूत है, क्योंकि जल्दी से हल्की टीम के सामने गोल कंसीड भी नहीं करती, वरना कभी कभी दो गोल भी कंसीड कर देती है। और बात करें यहाँ से हेरथा बर्लिन के बारे में, तो इस लीग में इसने इकतीस मैच खेले, सिर्फ छः ही मैच विन किए, सात मैच ड्रॉ खेले, बल्कि अठारह गोल इस टीम ने सॉरी अठारह मैच लॉस किए हैं और सैंतीस गोल स्कोर किए हैं, बासठ गोल कंसीड किए हैं। तो इकतीस मैच में अगर कोई टीम सैंतीस गोल स्कोर करे तो इसका मतलब ऑन एन एवरेज ये टीम पर मैच में एक गोल निकाल लेती है और कभी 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 करती है दो गोल, वरना गोल का चांसेस दो का बहुत कम रहते हैं। लेकिन डिफेंस वाइज इस टीम ने इकतीस में बासठ गोल कंसीड किए हैं, मतलब ऑन एन एवरेज पर मैच में ये टीम दो गोल कंसीड कर देती है। तो ये टीम फिलहाल के टाइम पर अटैक से भी इतनी मजबूत नहीं है, डिफेंसिव काफ़ी गंदी है। तो पॉइंट टेबल के अनुसार एफसी कोलन इस मैच में एक फेवरेट टीम देखने को मिलती है, तो इसीलिए मैं एफसी कोलन के फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन हम बात करेंगे जब दोनों टीमें आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो दोनों तरफ से किस तरह का रिजल्ट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम हेड टू हेड मैचेस पर नज़र डालते हैं। पॉइंट टेबल के अनुसार तो कोलन एक मजबूत टीम देखने को मिलती है। तो गाइज इन दोनों टीम के बीच में लास्ट छः हेड टू हेड मैच खेले गए। छः में से एफसी कोलन ने इस टीम के सामने तीन मैच विन करे हैं, दो मैच ड्रॉ भी खेले, एक मैच लॉस भी किया है। अटैक से 1.8 गोल पर मैच स्कोर के, डिफेंस से 0.7 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहना का मतलब जब भी एफसी कोलन हेरथा बर्लिन के सामने मैच खेलती है या तो मैच को विन करती है या मैच को ड्रॉ खेलती है, लेकिन मैच को जल्दी से लॉस नहीं करती। और अटैक वाइज भी काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस, हर मैच में ऑन एन एवरेज एक या दो और कभी कभी तीन गोल तक भी स्कोर कर देती है। लेकिन डिफेंस उससे भी ज़्यादा मजबूत है, मतलब ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, हर दो मैच में एक गोल कंसीड करती है। तो परफॉर्मेंस हेड टू हेड का अनुसार एफ सी कोलन का काफ़ी मजबूत देखने को मिलता है। अब हम बात करें जो पिछला मैच दोनों टीम के बीच में खेला गया उस मैच को जरूर हेरथा बर्लिन विन कर गई, लेकिन वो मैच हेरथा बर्लिन का होम में था। लेकिन आज है एफसी कोलन के होम ग्राउंड में मैच, तो होम टीम का एडवांटेज रहता है। और उससे पिछले दो मैच इस टीम के सामने एफसी कोलन ने थ्री थ्री से मैच थ्री वन थ्री वन से मैच को विन किया है, तीन तीन गोल स्कोर किए, डिफेंस से एक गोल कंसीड किया। और उससे पिछले दो मैच इन दोनों टीम के बीच में डिफेंसिव ड्रॉ गए हैं, मतलब एक भी गोल किसी भी टीम ने नहीं किया। और एक मैच अगेन खेला गया इन दोनों टीम के बीच में और वो मैच काफ़ी हाई स्कोरिंग गया और उस मैच को एफसी कोलन फाइव जीरो से विन कर गई। तो हेड टू हेड में एफसी कोलन का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी मजबूत है, अटैक से भी और डिफेंस से भी। अब हम बात करते हैं दोनों टीम के रिसेंट फॉर्म के बारे में। तो हेड टू हेड में क्लियर है कि कोलन मजबूत है, लेकिन रिसेंट फॉर्म के अनुसार देखा जाए तो एफसी कोलन के रिसेंट के छः मैचेस में तीन मैच इस टीम ने विन करे हैं, दो मैच ड्रॉ भी खेले, एक मैच लॉस भी किया। अटैक से 1.5 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस से 0.8 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। अटैकिंग परफॉर्मेंस अगर इस टीम का देखा जाए फिलहाल टाइम पर काफ़ी अच्छा है, डिफेंस देखा जाए तो उससे भी अच्छा है, मतलब जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, या तो मैच को ये टीम विन करती या ड्रॉ खेलती, लेकिन लॉस भी नहीं करती। अब हम बात करें जो पिछला मैच बायर लेवरकुसन के सामने टीम टू वन से मैच को विन कर गई, दो गोल इस टीम ने जरूर किए, लेकिन डिफेंस से एक गोल कंसीड किया। फिर यहाँ से फ्रेबर्ग के सामने टीम हार गई और उससे पिछले मुकाबले टीम थ्री वन से विन की और एक मैच अटैकिंग ड्रॉ खेली, उससे मुकाबले थ्री वन से विन किए और एक मैच इस टीम ने डिफेंसिव ड्रॉ खेला। तो परफॉर्मेंस अगर इस टीम का रिसेंटली देखा जाए अटैक से तो काफ़ी शानदार है ही और डिफेंस भी कहने के मजबूत परफॉर्मेंस दे जाता है। अब हम बात करते हैं हेरथा बर्लिन का करंट फॉर्म किस प्रकार है। तो हेरथा बर्लिन ने रिसेंट के छः मैचेस में एक मैच इस टीम ने विन किया है, एक मैच ड्रॉ खेला है, बल्कि चार मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। अटैक 1.2 है, डिफेंस 2.3 है। अटैकिंग परफॉर्मेंस तो अच्छा है, 1.2 का मतलब ऑन एन एवरेज एक और कभी कभी गोल भी नहीं करती, लेकिन डिफेंस देखा जाए तो इस टीम का काफ़ी गंदा है, हर मैच में दो या तीन गोल तक या चार पाँच गोल तक भी कंसीड कर देती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच स्टटगार्ट के सामने टीम टू वन से मैच को विन कर गई। इस टीम ने दो गोल जरूर किए लेकिन डिफेंस से एक गोल कंसीड किया और उससे पिछले चार मैच इस टीम ने लॉस किए हैं, एक मैच में गोल किया, एक में नहीं किया, एक में गोल किया, एक नहीं किया, इस तरह इस तरह इसका लॉस आए हैं। ओके, और एक मैच फ्रेबर्ग के सामने ये टीम अटैकिंग ड्रॉ खेली, इस टीम ने एक गोल स्कोर किया और डिफेंस से एक गोल कंसीड किया। तो रिसेंटली हेरथा बर्लिन इतना बेहतर परफॉर्मेंस नहीं दे पाई है, ना ही अटैक से और ना ही डिफेंस से। तो फाइनली गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए। तो हमने तीनों फॉर्मेट को कंपेयर कर लिया है और दो तीनों फॉर्मेट को देख लिया, तो कंपेरिजन वाइज कौन सी टीम इस मैच में कितना गोल करेगी और कौन सी विन करेगी। तो गाइज सबसे पहले हमने दोनों टीम की पॉइंट टेबल पर नज़र डाली, उसके बाद में हमने दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस भी देखे, उसके बाद हमने दोनों टीम के रिसेंट फॉर्म पर भी नज़र डाली। पॉइंट टेबल के अनुसार देखा जाए तो एफसी कोलन इस लीग में इसका मतलब इस लीग में बेहतर पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें यहाँ पर आपको है सॉरी हाँ हेर्था बर्लिन का इतना बेहतर परफॉर्मेंस नहीं है इस लीग की बॉटम टीम है। पॉइंट टेबल के अनुसार तो दोनों टीम में डिफरेंस देखने को मिलता है, लेकिन हेड टू हेड के अनुसार देखा गया कि जब भी कोलन इस टीम के सामने मैच खेलती है मैच को विन करती है और हेर्था बर्लिन अधिकतर मैच इस टीम के सामने हारती है। रिसेंट फॉर्म के अनुसार देखा जाए तो एफसी कोलन का जो परफॉर्मेंस है अटैक से भी और डिफेंस से भी काफ़ी मजबूत है और हेर्था बर्लिन का परफॉर्मेंस रिसेंटली इतना बेहतर नहीं है, ना ही अटैक से ना ही डिफेंस है। अगर तीनों फॉर्मेट को कंपेयर करें ना, हम यहाँ पर एफसी कोलन को एक मजबूत टीम देखते हुए चलते हैं, क्योंकि तीनों फॉर्मेट में मजबूत टीम एफसी कोलन ही देखने को मिलती है। तो फाइनली गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, इस मैच में कितने गोल होने चाहिए और इस मैच को कौन सी टीम विन करनी चाहिए। मेरा मानना यह है कि कम से कम आज के मैच में एफसी कोलन इस मैच में तीन गोल कर देगी और शायद आज भी गोल डिफेंस कंसीड ना करे। मेरा प्रेडिक्शन है इस मैच का जीरो नहीं थ्री जीरो। अब थ्री जीरो के प्रेडिक्शन के अनुसार क्या रहती है हमारी इस मैच की टीम और कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम में रहने चाहिए, क्योंकि अभी तक जो हमने वीडियो में एनालिसिस की है वो टीम को लेकर बात की है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितने गोल इस मैच में हो जाएंगे। लेकिन अब हम बात करेंगे प्लेयर्स को लेकर कि कौन कौन से प्लेयर इस मैच में इंपॉर्टेंट है और किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को हमें वाइस कैप्टन देना है। ये सारी जानकारी अब आपके लिए आगे चलकर दी जाएगी। ओके, तो पहले हम नज़र डालते हैं एफसी कोलन की पॉसिबल लाइनअप विद प्लेयर के स्टेट्स पर। तो गाइस एफसी कोलन की पॉसिबल लाइनअप आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगी। ये लाइनअप फोर टू थ्री वन के फॉर्मेशन से है। इस लाइनअप में जो भी चेंजेस होगा वो आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा। लेकिन इस लाइनअप के हिसाब से हमारी टीम में कौन कौन से प्लेयर रहने चाहिए। गोलकीपर से शुरू करते हैं। गोलकीपर हम यहाँ से एफसी कोलन के पिक नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि हमने देखा कि हेर्था बर्लिन का डिफेंस डाउन है, तो कहीं ना कहीं उस टीम का गोलकीपर टेस्ट होगा। तो अभी के लिए इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई करना, वरना स्मॉल लीग में सजेस्ट सजेस्ट नहीं करूँगा। ओके, फिर यहाँ पर हमारे सामने बर्नांडो है जो कि इस टीम के लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, फुल बैक खेलते नजर आएगा, तो इनको लेकर चलना है। हैबर्स को लेकर चलना क्योंकि हेडर वाइज ये काफ़ी अच्छा है और डिफेंसिव ड्यूटी भी अच्छी निभा लेता है। फिर यहाँ से जोनास हेक्टर है इस टीम की तरफ से जो कि असिस्ट और डिफेंसिव पॉइंट काफ़ी अच्छा देता है। तो ये तीन प्लेयर्स तो हमारी तरफ से क्लियर है कि हम गोल मतलब डिफेंडिंग सेक्शन में इन तीन प्लेयर को पिक करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये मैच हाई स्कोरिंग नहीं जाएगी बल्कि लो स्कोरिंग जाएगी, तब यहाँ से आप चाबोट को भी रह सकते हो। लेकिन मैं चाबोट और यहाँ से हैबर्स इन दोनों की लाइनअप के हिसाब से देखा जाएगा कि पोजीशन किस तरह है। अगर यही पोजीशन रही तो मैं अपनी टीम में हैबर्स को पिक करूंगा। ओके, अब हम बात करें यहाँ जो सेंट्रल दो मिडफील्डर है इस टीम की तरफ से, एक यहाँ पर शकीरी है और यहाँ पर आपको लजू बीसीसी देखने को मिलेगा। दोनों प्लेयर्स गोल का भी चांसेस रखते हैं, प्लस बिना गोल के भी पॉइंट दे जाते हैं बीस से पच्चीस पॉइंट। अब इन दो में से किस किस प्लेयर को हम अपनी टीम में रखना चाहिए। मुझे लगता है कि हम यहाँ से लजू बीसीसी को रखने, मतलब ये एक डिफेंसिव वर्क अच्छा कर लेता है और गोल का भी चांस रखता है, नब्बे मिनट भी खेल लेता है, तो इसलिए इनको ट्राई करेंगे। बाकी तीन मिडफील्डर रहेंगे जो आपको अटैकिंग पोजीशन पर खेलते नजर आएंगे। इन तीन में से आपके पास पहली चॉइस यहाँ से काइंज रहेगी जो कि इस टीम पर नब्बे मिनट भी खेलेगा। पिछला मैच में जल्दी सब्स्टिट्यूट हो गए, वरना ये नब्बे मिनट खेलता है और गोल का चांसेस हाई रखता है। ओके, फिर यहाँ से आप थीलमान को मैं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा नहीं, लेकिन आप यहाँ से माइनर रख सकते हो या माइनर प्लेसमेंट में कोई और प्लेयर्स भी आ सकता है बेंच से, ये याद रहे बेंच प्लेयर इंपॉर्टेंट रहते हैं। शाल्क इस टीम की तरफ से मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर है जो कि इस टीम की तरफ से एज ए फॉरवर्ड सेक्शन पर खेलेगा, तो इन प्लेयर को, इस प्लेयर को हम जरूर लेंगे। देखो लाइनअप के हिसाब से हमें आपके लिए बता दें फिर से, यहाँ पर हमारे सकेट और यहाँ से हेक्टर हैबर्स और यहाँ से लजू बिसिस काइंज और यहाँ से सेल्क, ये प्लेयर्स तो मेरी टीम में रहेंगे अभी के लिए। अगर इनमें कोई चेंजेस होगा तो इसके ऊपर एक प्लेयर डिपेंडेबल है कि हम किसको लें। मैं अभी के लिए मायना को लेकर चला हूँ क्योंकि पिछले मैच में अच्छा खेला नहीं था, लेकिन फिर भी हम उम्मीद कर सकते हैं इस प्लेयर से क्योंकि नब्बे मिनट खेलता है। ओके, तो इसलिए मैं इनको पिक कर रहा हूँ। पिछला मैच में ये पैंसठ मिनट खेला था, तो नब्बे में पैंसठ में फ़र्क रहता है, तो मैं अपनी टीम में मायना को लेकर गया हूँ, सेवन्थ प्लेयर है जो। ओके, अब यहाँ पर आपको हर एक प्लेयर का स्टेट दिखाए हुए हैं कि कौन से प्लेयर ने इस टीम के लिए कितना गोल किए हैं और कितना असिस्ट किए हैं, कौन सा प्लेयर नब्बे मिनट खेला है और कौन से मैच प्लेयर्स ने ज़्यादा इस टीम के लिए मिनट बिताए हैं फील्ड में। जैसे कि यहाँ पर आप शकीरी का ही देख लो, उनतीस मैच खेले, उनतीस को उनतीस मैच में इसने स्टार्ट किया है, बल्कि छः गोल और एक असिस्ट किया इस टीम के लिए, और ऑलमोस्ट हर मैच में नब्बे मिनट भी खेल लेता है। तो इस तरह आप हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स को रीड कर सकते हो। ये शकीरी है, ओके, मतलब नब्बे मिनट कंप्लीट खेलते हैं, ये यहाँ से क्लियर होता है। अब यहाँ से काइंज का ही देख लो, उनतीस मैच खेले, अट्ठाईस मैच में स्टार्ट किया है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री पॉइंट सेवन नब्बे मिनट की खेलने के चांस रहते हैं, छः गोल और आठ असिस्ट ने प्रोवाइड किए, तो इस टीम की तरफ से ये टॉप परफॉर्मेंस करता है, तो इसलिए इनको हम मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। बाकी यहाँ पर हर एक प्लेयर का स्टेट्स आप आराम से रीड कर सकते हो। ओके, अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है उसके जो प्लेयर्स उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो अब हम नज़र डालते हैं हेर्था बर्लिन के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस हेर्था बर्लिन की तरफ से पॉसिबल लाइन आपको इस प्रकार देखने मिलेगी और यहाँ पर आपको हर एक प्लेयर्स का स्टेटस देखने मिलेंगे। लेकिन गोलकीपर सेक्शन में तो यही रहेगा हमारे क्रिस्टेंसेन हमारी टीम में एज ए गोलकीपर रहेगा। ओके, ये चीज़ आपके लिए क्लियर होनी चाहिए। अगर आपको अपनी टीम में डिफेंडिंग सेक्शन में किसी एक प्लेयर को लेना, इस टीम की तरफ से डिफेंडर है, अगर आप लेना चाहते हो कैंप को ले सकते हो जो कि हेडर वाइज अच्छा है और पिछले मैच में भी इसने हेडर में गोल स्कोर किया था, आप ट्राई कर सकते हो। बाकी मैं किसी भी डिफेंडर को अभी के लिए आपकी टीम में ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि मुझे लग रहा है कि हाई स्कोरिंग मैच होगा तो ज़्यादा पॉइंट नहीं दे पाएंगे, माइनस में दे जाएँ, क्या फ़ायदा। इससे बेहतर हम अपनी टीम में उन प्लेयर्स को ले जिनका गोल का भी चांसेस आए, प्लस में असिस्ट और डिफेंसिव वर्क अच्छा करें। ओके, फिर यहाँ पर आपको ना चार मिडफील्डर देखने मिलेंगे इस टीम के लिए, जिसमें दो अटैकिंग पोजीशन पर खेलेंगे और यहाँ पर एक खेलेगा, आपको दो खेलते नजर आएंगे डिफेंसिव ड्यूटी पर। तो यहाँ पर टोजार्ट डिफेंसिव और यहाँ से दारदई, ये आपको डिफेंसिव पोजीशन पर देखने मिलेंगे। लेकिन यहाँ से मैं लुक बाकिया को हम टीम में सजेस्ट करूंगा और यहाँ से रीचर को पिक करूंगा, क्योंकि लुका बाकी और रीचर दोनों अटैकिंग पोजीशन खेलते हैं और 90 मिनट भी खेल लेते हैं ऑलमोस्ट, लेकिन पॉइंट भी दे जाते हैं, तो इसलिए इनको ज़्यादा सजेस्ट करूंगा। अगर जोवेटिक इसी पोजीशन पर आज खेलता है तो इनको जरूर लेंगे, लेकिन मुझे लग रहा है कि बेंच पर रहेगा तो इसलिए मैं अभी के लिए ज़्यादा सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जोवेटिक एक बेहतर प्लेयर है। ओके, ये चीज़ आपको याद रहे। फिर यहाँ पर आपको नीडर लेचलर इस टीम की तरफ से टॉप हाइट गोल टेकर है, इस सीजन में इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया, तो इसलिए मैं इनको सजेस्ट करूँगा। इस लाइनअप के अनुसार तो आपके लिए मैंने बता दी कि आपको इन प्लेयर्स को अपनी टीम में लेकर चलना है। ओके, ये चार प्लेयर्स हैं, आप इन्हें रख सकते हो, आप चाहे तो जोवेटिक को भी ले सकते हो। प्लेयर्स का स्टेटस आप यहाँ से देख सकते हो। लुकास टोजार्ट इस टीम के लिए तीस मैच खेले, तीस के तीस मैच में स्टार्ट किया, ऑलमोस्ट हर मैच में नब्बे मिनट खेला, लेकिन तीन ही गोल एक असिस्ट प्रोवाइड किए है इसने। और यहाँ पर आप देख सकते हो लुका बाकियों को इस टीम के लिए अठ ग्यारह गोल किए, दो असिस्ट प्रोवाइड किए, इस टीम तरफ से टॉप हाइट गोल टेकर, ये चीज़ आपको याद रहे। ओके, फिर यहाँ पर रीचर और यहाँ से शेरदाई शेरदायर जो कि चार गोल दो असिस्ट निकाल चुका, आप इनका स्टेट्स इजीली चेक कर सकते हो। यहाँ पर मैं आप कर्जर कर देता हूँ और बाकी प्लेयर्स का भी देख सकते हो। ओके, तो अब हम नज़र डालते हैं इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन थ्री जीरो है। थ्री जीरो प्रेडिक्शन के अनुसार कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम में रहेंगे और किस प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन दे, देना है। तो चलिए टीम पर नज़र डालते हैं सीधे। तो अब हम बात करते हैं गोलकीपिंग सेक्शन में। गोलकीपिंग सेक्शन में हम टीम में यहाँ से हेरता बर्लिन के गोलकीपर पिक करेंगे। क्यों? क्योंकि इसके पास ज़्यादा चांसेस रहेंगे गोल को सेव करने का, तो इसलिए बेस्ट ऑप्शन हमारी टीम में रहेगा क्रिस्टेंसेन, जैसे मैंने पहले ही बताया पॉसिबल लाइनअप के अनुसार। ओके, अब हम बात करें डिफेंडिंग सेक्शन में जोनास हेक्टर, जिसको आप अपनी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बना सकते हो एक लो स्कोरिंग मैच में, ये चीज़ याद रहे। फिर यहाँ चाबोट को मैं अभी के लिए सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन लाइनअप आने के बाद क्या पता मैं इन्हीं को लूँ, लेकिन अभी के लिए मैं हैबर्स को लेकर चला हूँ और यहाँ से मिड्स को लेकर चला हूँ। ये दो ये तीन प्लेयर्स मेरी टीम में क्लियर हैं कि इनको ही मैं जगह दे के चला हूँ। बाकी यहाँ पर कैंप को अगर आपको हेडर वाइज लेना तो आप यहाँ से ले सकते हो। पिछले मैच में इसने हेडर में गोल स्कोर किया। बाकी मैं नीचे पे ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि हाई स्कोरिंग मैच जाएगा, तो उसके हिसाब से ये प्लेयर्स मेरे हिसाब से कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं निभाएंगे। अब हम बात करें मिड में, तो मिड में आपके सामने शकीरी है। अब शकीरी और यहाँ पर आपके लिए बता दूँ दूसरा प्लेयर है जिसका नाम है लजू बीसिस, दोनों दोनों की पोजीशन सेम है और दोनों में से सबसे ज़्यादा गोल का चांस रखता है लजू बिसिस, जिसको मैं अपनी टीम में लेकर चला हूँ। सिलेक्शन ओनली वन परसेंट, इसलिए मैंने बताया कि सिलेक्शन वाले प्लेयर्स पर आप ध्यान देना जिनका सिलेक्शन लेस हो। अब हम इसको प्लेयर पिक करके चलेंगे एज ए प्लेयर। अगर आप कैप्टन बनाते हो और गोल कर देते तो आपको वन साइड भी नहीं होगा, ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप इन्हें लेकर चले। रीचर को मैं पिक करके चला हूँ, टोजार्ड को पिक कर चला हूँ, काइंज को लेकर चला हूँ और यहाँ से लुके बाकिया को लेकर चला हूँ। ये मेरी टीम की तरफ जो इंपॉर्टेंट प्लेयर अभी के लिए उनको लेकर चला हूँ। आप चाहे तो यहाँ दारदाई को रख सकते हो, लेकिन याद रहे ये बिना गोल के बीस पॉइंट देने वाले प्लेयर से उससे ज़्यादा गोल मतलब उससे ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा। मायना को आप रख सकते हो जो कि अटैकिंग पोजीशन खेलेगा, पिछला मैच में अस्सी मिनट प्लस खेला था, आप चाहे तो ले सकते हो। बाकी यहाँ पर मैं किसी भी प्लेयर को अभी के लिए सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये बेंच वाले प्लेयर्स हैं, इनमें से अगर आपको ग्राउंड लीग में लेना है तो ले सकते हो। वैसे बेंच प्लेयर इतने इंपॉर्टेंट रहते नहीं हमारी स्मॉल लीग में। ओके, अब हम देखो यहाँ पर मैं आपके लिए पहले बताऊँ, मैं शकीरी को ड्रॉप करके गया हूँ, ये काफ़ी बड़ा रिस्क है, लेकिन शायद लाइनअप आ जाए, लाइनअप के हिसाब से अगर कोई चेंजेस होगा बेंच वाइज तो मैं अपनी टीम में ले भी लूँ, लेकिन अभी के लिए ड्रॉप के 97 परसेंट सिलेक्शन है। अब हम बात करें फॉरवर्ड सेक्शन में, तो हमारी टीम में निंदेर एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा जो कि टॉप फाइव गोल टेकर है। जोवेटिक और यहाँ से सेल्क, देखो जोवेटिक पिछले मैच में अच्छा खेला था, नब्बे मिनट खेला था, लेकिन मुझे आज लग रहा है कि नहीं खेलेगा, तो इसलिए मैं आपके लिए अभी के लिए सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन बेहतर प्लेयर है। फिर यहाँ पर कोई खास मुझे नहीं लगता कि इनमें से कोई खेलेगा भी, अगर खेलेगा भी तो भी सजेस्ट नहीं करूँगा। अगर यहाँ पर जोवेटिक खेले तो आप उन्हीं को रखना, बाकी को ड्रॉप कर देना। ओके, तो टीम का प्रीव्यू है, सीधी सी बात, इसमें हमारी जो भी चेंजेस होगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दी जाएगी। अभी के लिए कैप्टनसी की बात की जाए तो सेल्क मेरे हिसाब से कैप्टनसी का बेस्ट विकल्प है और वाइस कैप्टन लुका बाकी जो कि इस टीम तरफ से भी टॉप हाईएस्ट गोल टेकर रह चुका है और फिलहाल टाइम पर है, तो इसलिए मैं इनको कैप्टन वाइस कैप्टन देकर गया हूँ। जैसे ही कोई चेंजेस होगा तो आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर एंड बाय। हाँ फ्रेंड्स, वीडियो मैंने आपके लिए इसलिए बनाई ताकि आप खुद के दम पर एक अच्छे खासी टीम बना सकते हो। ऐसा नहीं कि आप कॉपी पेस्ट करो और आप सीधा हमारी टीम को क्रिएट कर पाओ। आप अपने दम पर टीम बनाओ, क्योंकि ताकि जो इन्फॉर्मेशन आपको दी उस इन्फॉर्मेशन को यूज़ कीजिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर एंड बाय।